स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक राहत पैकेज का ऐलान किया है, आखिर में वो राहत पैकेज है क्या और किसे इस राहत पैकेज से क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, बहुत छोटी वीडियो होने वाली है तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, उन्होंने जो राहत पैकेज का ऐलान किया है उसकी कुल लागत है लगभग 20 lakh crore और ये हमारी पूरी जीडीपी का 10% है। ठीक है, अब ये 20 lakh crore कहाँ-कहाँ इस्तेमाल होंगे, किनके किनके यूज़ में आएंगे, ये सारी हम बातें पॉइंट वाइज करेंगे। ठीक है, तो पहला पॉइंट अब हम देखते हैं। ये सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है कि 2019 और 20 के लिए जो इनकम टैक्स रिटर्न की आखिरी तारीख 31 जुलाई 2020 और 31 अक्टूबर 2020 से बढ़ा करके 30 नवंबर 2020 कर दिया है। यानी कि जो टैक्स फाइल करने की तारीख थी पहले वो थी जुलाई और अक्टूबर, लेकिन अब उसको बढ़ा करके नवंबर कर दिया गया है, जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली जो कि टैक्स पे करती है उसको बहुत बड़ी राहत यहाँ पर होने वाली है। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट हम देखते हैं क्या है। दूसरा पॉइंट है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत ध्यान से सुनिएगा इसको। ये लिखा हुआ है कि टीडीएस और टीसीएस 31 मार्च में 2020 तक 25% तक घटाया गया। ठीक है, यानी कि जो टैक्स रिडक्शन एट सोर्स, जो टीडीएस का फुल फॉर्म होता है वो है टैक्स रिडक्शन एट सोर्स। ठीक है, टीडीएस का मतलब है जो भी कंपनी, जो भी पर्सन किसी को पेमेंट करता है कोई भी पैसा, चाहे वो सैलरी के रूप में हो या फिर किसी और तरीके के रूप में हो, उसको पेमेंट करता है उसके काम के बदले, तो उस पे वो एक टीडीएस काट लेता है, जिसका फुल फॉर्म है टैक्स डिडक्शन एट सोर्स। ठीक है, यहाँ पर एक टर्म और लिखा हुआ है, लिखा हुआ है टीसीएस। तो टीसीएस क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स। मतलब कि जब भी हम कहीं पे सामान खरीदने के लिए जाते हैं, कोई दुकानदार से सामान खरीदने जाते हैं, तो वो हमसे टीसीएस का एक टैक्स लेता है। ठीक है, तो वही अब टीसीएस का टैक्स 31 मार्च 2020-21 तक जो है 25% तक घटा दिया गया है। ठीक है, मैं आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूं कि ये चीज़ एक्चुअली में है क्या। जैसे मान लीजिए अगर आप कोई सामान खरीदते हो और दुकानदार आपसे 100 रुपये का टैक्स लेता था पहले, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि 100 रुपए का टैक्स अगर वो पहले लेता था तो अब वो उसी 100 रुपए पर अब वो 75 रुपए ही टैक्स लेगा, 25 रुपए अब वो टैक्स नहीं ले पाएगा। ठीक है, ये भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि आपको क्या फायदा होने वाला है। ठीक है, देखिए अगला पॉइंट जो हमारा है वो कहता है कि केंद्र सरकार की सभी एजेंसियों के कॉन्ट्रैक्टर्स को राहत देते हुए उन्हें काम या सेवा पूरा करने के लिए 6 महीने तक का समय दिया जा रहा है। ठीक है, मान लीजिए किसी का कॉन्ट्रैक्ट जो है खत्म हो रहा था, ठीक है, या फिर किसी का कॉन्ट्रैक्ट बचा हुआ था, उसको कंप्लीट करना था जून तक या फिर जुलाई तक या फिर मई तक, जो भी समय तक उसको कंप्लीट करना था, लेकिन अब उसके कॉन्ट्रैक्ट की जो सीमा थी उसको 6 महीने और बढ़ा दिया गया है, जिससे उनको काफ़ी राहत होने वाली है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट हम देखते हैं क्या है।
अगला पॉइंट है कि कर्मचारियों का बारह फीसदी की जगह अब दस फीसदी ही ईपीएफ कटेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है, हर जगह अपवाद होता है, यहाँ पर भी एक अपवाद है कि पीएसयू में बारह फीसदी ही कटेगा, ठीक है। जो कर्मचारी कहीं पे काम करते हैं, ठीक है, उनकी एक ईपीएफ पहले कटती थी, उसका जो है वैल्यू होती थी कि बारह परसेंट जो है सरकार उसमें काट लेती थी, और जब उनकी नौकरी या फिर जब वो रिटायर होते थे तो उनको कुछ किस्तों में वो पैसा देती थी, ठीक है। लेकिन अब सरकार कह रही है कि अब हम बारह फीसदी आपकी सैलरी में से नहीं काटेंगे, अब हम दस फीसदी ही काटेंगे, ठीक है। लेकिन ये जो एम्प्लॉय हैं पीएसयू के, पीएसयू कंपनी के, ये उनके लिए लागू नहीं होंगे, ठीक है। अब पीएसयू कंपनी कौन-कौन सी हैं, देखिए जैसे कोल इंडिया लिमिटेड हो गया, ठीक है, एनटीपीसी हो गई, सेल हो गई यानी कि, अ, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया हो गई, ये सारी कंपनीज क्या हैं, ये सब पीएसयू कंपनी में आती हैं। इनके एम्प्लॉय का जो ईपीएफ कटेगा वो बारह फीसदी ही कटेगा, ठीक है। ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए अगला फायदा क्या होने वाला है कि जो पंद्रह हजार से कम वेतन वाले का पीएफ था वो अगले तीन महीने तक सरकार देगी। अब देखिए जो भी एम्प्लॉय थे, जो छोटे एम्प्लॉय थे, कहीं पे काम करते थे, जिनकी सैलरी दस हज़ार, बारह हज़ार या फिर पंद्रह हज़ार थी, उससे कम थी, ठीक है। अब कंपनी के ऊपर थोड़ा जो बोझ था वो कम पड़ गया, उनका बर्डन अब कम पड़ गया। अब उनको जो है ईपीएफ तीन महीने तक देने की ज़रूरत नहीं है। उन कर्मचारियों को जो ईपीएफ मिलेगा वो सरकार से मिलेगा अगले तीन महीने तक, ठीक है। बहुत बड़ी राहत की खबर है जो छोटे हमारे कंपनी वाले हैं उनके लिए, ठीक है। चलिए अगला, देखिए अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि जो 10 करोड़ तक का निवेश और 50 करोड़ तक के टर्नओवर वाले इंटरप्राइज हैं उनको स्मॉल यूनिट माना जाएगा। मतलब कि अगर कोई कंपनी कहीं पर 10 करोड़ रुपए का निवेश कर रही है और उसके कंपनी का 50 करोड़ रुपए का टर्नओवर है, ठीक है, तो वो कंपनी अब स्मॉल यूनिट के तौर पर मानी जाएगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट इसी में है कि 30 करोड़ तक का निवेश और 100 करोड़ तक के टर्नओवर वाले मीडियम इंटरप्राइज को मीडियम इंटरप्राइज माना जाएगा। मतलब कि अगर कोई कंपनी कहीं पर 30 करोड़ रुपए निवेश कर रही है, ठीक है, और उस कंपनी का जो टर्नओवर है वो 100 करोड़ रुपए है, तो उस कंपनी को अब हम मीडियम इंटरप्राइजेज में काउंट करेंगे, ठीक है। ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला है पॉइंट कह रहा है कि संकट में फंसे 2 लाख एमएसएमई को कर्ज के लिए बीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान दिया गया। जैसे कि एमएसएमई की पहले हम बात करते हैं क्या होता है, ये है micro small and medium enterprises, ठीक है। जो भी छोटे उद्योग हैं, जैसे मान लीजिए कोई डेयरी का उद्योग कर रहा है, ठीक है, उसका थोड़ा सा बड़ा बिजनेस है डेयरी में ही, तो ये सब छोटे उद्योग में ही आते हैं, ठीक है। ये एक एमएसएमई कंपनी कहलाते हैं। तो ऐसे एमएसएमई कंपनी के पास कुछ एम्प्लॉय थे, तो जो लॉकडाउन होने की वजह से ट्रांसपोर्टेशन बंद हो गया, सारा काम बंद हो गया, तो ये सैलरी इनका काम नहीं चल पा रहा था, तो ये एम्प्लॉय को सैलरी कहाँ से देंगे, ठीक है। तो अब सरकार ने क्या किया, इनके लिए बीस हजार करोड़ रुपए का एक प्रावधान लेकर आई, ठीक है, जिसके लिए उनको दो लाख जो एमएसएमई कंपनी है उनको बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है।
चलिए अगला पॉइंट है हमारा कि एमएसएमई को 3 लाख करोड़ का बिना गारंटी का लोन दिया जाएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। जैसे मान लीजिए हम किसी बैंक में लोन लेने के लिए अगर जाते हैं, ठीक है, तो जो ब्रांच का मैनेजर है वो हमसे सीधा पहला बात यही बोलेगा कि आप जो है एक ऐसे आदमी को लेकर के आइए जिसका इस बैंक में जो है बैंक अकाउंट हो और उसकी सैलरी लगभग लगभग आपके आसपास या फिर बराबर हो, ठीक है। लेकिन जो एमएसएमई के तहत अब लोन लेने जाएगा उसको किसी भी तरह की कोई भी गारंटी लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो कि बहुत बड़ा कदम उठाया गया है सरकार की तरफ से, ठीक है। देखिए अगला पॉइंट है और आखिरी पॉइंट है इस वीडियो को मैं बता दूं आपको कि एमएसएमई को एक साल तक ईएमआई से राहत और 25 करोड़ तक वाले एमएसएमई को फायदा होने वाला है, ठीक है। देखिए अगर कोई भी एमएसएमई का लोन ले लेता है, ठीक है, तो उस लोन को तो उसको चुकाना ही पड़ेगा, लेकिन अब सरकार ने ऐसा कहा कि उसको एक साल तक किसी भी तरह की ईएमआई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे कि हम अगर फ़ोन लेने के लिए जाते हैं तो दुकानदार हमसे कहता है कि भाई दस हज़ार का फ़ोन है, अगर आपके पास दस हज़ार रुपये नहीं है तो आप एक एक हज़ार रुपये करके हर मंथली इस पेमेंट को चुका दें, वही होता है ईएमआई। लेकिन एमएसएमई के तहत सरकार ने कहा कि एक साल तक आपको किसी भी तरह की ईएमआई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये हमने पूरी पॉइंट आपको डिस्कस कर दी, ठीक है, ठीक है। अगर अब वित्त मंत्री जी हमारी ऐसा कोई भी निर्णय और लेती हैं, इसके बारे में कुछ और बताती हैं, तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। इसके लिए ये जरूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। Thank you so much for watching this video.